Hello everyone, this is Vivek here and today we are going to discuss a new story, A Letter to God by G.L. Fuentes. ये स्टोरी class 10th NCERT की इंग्लिश की बुक में भी है। हम इस स्टोरी को लाइन बाय लाइन देखेंगे जो क्लास टेंथ वालों के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इसे हम अलग तरीके से देखेंगे, इस तरीके से देखेंगे कि आप इसको एक बार पढ़ लेंगे, फिर एक बार सेल्फ रीडिंग कर लेंगे तो आपको क्वेश्चंस के आंसर रटने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो चलिए बढ़ते हैं और इसको लाइन बाय लाइन समझने की कोशिश करते हैं।
A letter to God, G L Fuentes. दोस्तों, यह कहानी एक ऐसे फार्मर के ऊपर बेस्ड है जो गॉड में मतलब बहुत अधिक फेथ रखता है, बहुत अधिक विश्वास रखता है। उसी के ऊपर बेस्ड स्टोरी है। चलिए पढ़ते हैं और इसका अर्थ समझने की कोशिश करते हैं। यह स्टोरी आपकी क्लास टेंथ में भी है, तो ध्यान से पढ़िएगा ताकि आप इसके क्वेश्चन आंसर करने में भी एबल रहें, उसको भी कर पाएँ। The house, the only one in the entire valley, sat on the crest of a low hill. From this height one could see the river and the field of ripe corn dotted with the flowers that always promised a good harvest. यानी कि एक घर है जो पूरी इंटायर वैली में एक अकेला घर है। सेट ऑन द क्रेस्ट यानी कि एक चट्टान पर बसा हुआ है। ठीक है, जैसे क्रेस्ट क्या होता है यहाँ पे देखिए, इसकी मीनिंग दी हुई है, आप ऐसे साइड में देख लिया करिए। ठीक है, देखिए क्या लिखा है, टॉप ऑफ अ हिल। ठीक है, यानी कि जैसे एक छोटी पहाड़ी है उसका टॉप है। ठीक है, उसी पे एक घर है। From this height one could see the river and the field of ripe corn dotted with the flowers that always promised a good harvest. तो यहाँ पे खड़े होकर, इस घर पे खड़े होकर कोई भी रिवर देख सकता है, फील्ड देख सकता है जो कॉर्न के फील्ड हैं और उसमें फ्लावर्स लगे हुए हैं जो कि गुड हार्वेस्टिंग का साइन दे रहे हैं। The only thing the earth needed was a downpour और एट लीस्ट अ शॉवर। तो जो एक ही चीज़ की कमी है अर्थ को, वो ये है कि हल्की सी बारिश हो जाए, डाउन पावर हो जाए, रिमझिम रिमझिम बारिश हो जाए। ठीक है। Throughout the morning Lencho, who knew his field intimately, had done nothing else but see the sky towards north east. Lencho जो कि फार्मर है, हमने बात की थी स्टार्टिंग में, यह एक फार्मर के ऊपर बेस्ड स्टोरी है, तो ये वही फार्मर है, उसके बिलीव पर है, तो ये वही फार्मर है जो बिलीव करता है गॉड में। तो who knew his field intimately, जो अपने फील्ड को इंटीमेटली यानी बहुत नज़दीक से जानता है।
Has done nothing else but see the sky towards, जो सुबह सुबह ही स्काई देख रहा है नॉर्थ ईस्ट की तरफ, नॉर्थ ईस्ट यानी कि उत्तर और पूर्व की तरफ मुंह करके खड़ा है और उसे देख रहा है। अब आगे क्या होता है? Now we are really going to get some water woman. अब वो कहता है कि हम अब सच में कुछ पानी पाने जा रहे हैं। Woman, the woman who was preparing supper, अब वो वुमेन जो यानी कि उसकी पत्नी हो सकती है या पत्नी ही है यूं कहें, वो सपर बना रही है। क्या सपर मिस होता है? रात का भोजन, ठीक है, dinner. Replied yes God willing, हाँ ईश्वर की यही इच्छा है। The older boys were working in the field, ठीक है, जो ओल्डर बॉयज हैं वो काम कर रहे थे फील्ड में। While the smaller ones were playing near the house, और जो छोटे हैं वो घर के आसपास खेल रहे हैं। Until the women called them all, जब तक वो जो वुमेन है वो उन सबको बुलाती नहीं तब तक सब खेलते रहते हैं और अपने काम में लगे रहते हैं। कम फॉर डिनर, अब वो बुलाती है कि आ जाओ डिनर के लिए। It was during the meal that just as, अब ये मील चल ही रहा था कि तभी क्या होता है, just as Lencho had predicted big drops of rain began to fall. Lencho को ऐसा महसूस हुआ, उसने ऐसा प्रिडिक्ट किया कि बड़ी बड़ी बूंदें गिरना शुरू हो गई हैं। In the north east huge mountains of clouds could be seen approaching, और नॉर्थ ईस्ट में बड़े बड़े जो है बादल दिखाई दे रहे हैं। The air was fresh and sweet, air कैसी है? फ्रेश है और स्वीट है। The man went out for no other reason than to have the pleasure of feeling the rain on his body. वो आदमी जो लेंचो है वो खाना छोड़ के अपना बीच में ही बाहर जाता है, क्या करने? फील करने। किसको फील करने? उस रेन को फील करने, अपने बॉडी पे, उस बूंद को फील करने अपनी बॉडी पे, ठीक है, क्योंकि ये उसकी इच्छा की पूर्ति थी, उसके, उसकी जो बिलिंग थी, जो उसकी डिजायर थी, उसकी ये पूर्ति थी जो गॉड ने की थी, तो वो बहुत खुश था। And when he returned he exclaimed, यानी कि खुशी से चिल्लाया, एक्सक्लेम्ड मीन्स खुशी से चिल्लाया। These aren't rain drops falling from the sky, ये रेन ड्रॉप्स नहीं है जो स्काई से गिर रहे हैं। दे आर न्यू कॉइन्स, ये नए सिक्के हैं। The big drops are ten cent pieces and the little ones are five, जो बड़ी बूंदें हैं वो टेन सेंट की हैं और जो छोटी बूंदें हैं वो फाइव सेंट की हैं। With a satisfied expression he regarded the field of ripe corn with its flower.
Draped in a curtain of rain, but suddenly a strong wind began to blow and along with the rain very large hailstorm began to fall. क्या होता है कि अब जो बारिश हो रही थी, जो फाइव सेंट और टेन सेंट जिसको वो संज्ञा दे रहा था, जिसका नाम दे रहा था, ये जो बारिश हो रही थी ये अचानक से बदल जाती है किसमें, हेल स्टॉर्म में, और बहुत तेज बारिश होने लगती है। और क्या होता है, और पत्थर भी पड़ने लगते हैं, और क्या होता है, और हवा तेज़ी से चलने लगती है। और उसके बाद These truly did resemble new silver coins. The boys exposing themselves to the rain. और ये ऐसा लग रहा था कि ये नए जो है चांदी के सिक्के बरस रहे हैं। और बच्चे जो कि खाना खा रहे थे छोड़कर भागते हैं और उनको इकट्ठा करने लगते हैं। जैसे देखिए बर्फ़ गिरती है तो आज भी बच्चे उसे दौड़कर उठाने की कोशिश करते हैं, ठीक वही स्थिति वहाँ पर है। The boys exposing themselves to the rain, खुद को रेन की तरफ ढकेल दिया। Ran out to collect the frozen pearls, जो ये फ्रोजन जमे हुए मोती थी इनको इकट्ठा करने लगे। It is really getting bad now exclaimed the man. Man चिल्लाया कि ये अब बुरा हो रहा है। I hope it passes quickly, मुझे लगता है, मैं आशा करता हूँ कि ये जल्दी ही गुजर जाए। It did not pass quickly for an hour the hail rained on the house, the garden, the hill side, the cornfield, on the whole valley. The field was white as if covered with salt. और ये घंटों तक नहीं गुजरा और ऐसी ही बारिश हुई, ऐसा ही हेल स्टोन पड़े, ऐसी ही हवा चली घंटों तक। कहाँ? हाउस पर, गार्डन में, हिल साइड, कॉर्नफील्ड और हर जगह वैली में, पूरी वैली में। The field was white as if covered with salt. इतनी सफ़ेद हो गई थी खेत, जो फील्ड थी, कि ऐसा लग रहा था किसी ने नमक से ढक दिया है और सारी फसलें जो दिख रही थी वो सब दिखना बंद हो चुकी थी। Not a leaf remained on the tree. Trees पर जो मक्के के पेड़ थे उस पर एक भी पत्ता नहीं बचा था। The corn was totally destroyed, और जो कॉर्न था वो पूरी तरह से डिस्ट्रॉय हो चुका था। The flowers were gone from the plants. Lencho's soul was filled with sadness. और जो फ्लावर्स थे वो सब गिर चुके थे और लेंचो की जो सोल है वो आत्मा है वो दुख से भर चुकी थी। When the storm had passed, जब स्टॉर्म पास हो गया, he stood in the middle of the field and said to his son. वो बीच में खड़ा हुआ अपने खेत के और अपने बच्चों से कहा, क्या कहा?
A plague of locusts would have left more than this, the hail has left nothing. यानी कि जो लक्टस का टिड्डियों का झुंड आता है वो भी कुछ ना कुछ छोड़ जाता है, लेकिन इसने, इस हेल ने कुछ भी नहीं छोड़ा। This year we will have no corn, इस साल हमारे पास कोई भी कॉर्न नहीं होगा। ठीक है। That night was a sorrowful one, और वो जो एक सुख की रात होने वाली थी वो एक दुख की रात में बदल गई। All our work for nothing, और जो भी हमने मेहनत की थी वो सब बर्बाद हो गई। There's no one who can help us, अब और कोई भी नहीं है जो हमारी मदद कर सके। We all go hungry this year, और इस साल हम भूखे रह जाएंगे। अब देखिए नीचे आपको ओरल कॉम्प्रिहेंशन के क्वेश्चन दिए हैं। अभी तक हमने जितना पढ़ा, देखिए यहाँ से लेके ना, यहाँ से लेके हमने जितना पढ़ा इस पर बेस्ड अब अपने को कुछ क्वेश्चंस देखने को मिल रहे हैं। ये देखिए ऐसे ही आपको पैसेज भी आते हैं, आपके बोर्ड एग्जाम्स में पूछे जाते हैं, जो आपके एनुअल एग्जाम्स होते हैं वहाँ पे ऐसे पैसेज भी पूछे जाते हैं कि आप जो चैप्टर्स पढ़े हो उसमें से जो आपके रीड पैसेज आते हैं वो आते हैं और दिए रहते हैं पैसेज पढ़ना है और उनके आंसर ढूंढने हैं उसी पैसेज में से। तो इन सब पर आपको स्टार्टिंग से ही प्रैक्टिस रखनी है, करते हुए चलना है। जैसे अब जैसे क्या है, what did Lencho hope for, Lencho किस चीज़ की आशा कर रहा था ना, तो लेंचो किस चीज़ की आशा कर रहा था, गुड रेन की ना, या शावर की आशा कर रहा था, ठीक है, या रेन पावर भी आप बोल सकते हो, इस चीज़ की आशा कर रहा था, ठीक है। तो Lencho hoped for a little rain like a shower, ऐसे भी आप लिख सकते हो, ठीक है। Why did Lencho says the rain drops were like new coin, Lencho क्यों बोलता है कि वो न्यू कॉइन की तरह था, ठीक है। इन सब का आंसर आपको करना है, करने की कोशिश करनी है। इससे इस चैप्टर को पढ़ लेने के बाद आपको जाना है, अपनी बुक उठानी है, फिर से एक बार इसको पढ़ना और इन सारे क्वेश्चंस के आंसर करने हैं। अब आगे क्या होता है, लेकिन but in the hearts of all who lived in the solitary house in the middle of the valley there was a single hope, help from God. अब वहां पे सिर्फ एक ही हेल्प बची थी, किससे, गॉड से। किससे, गॉड से, कि अब गॉड ही हमारी हेल्प कर सकता है। Don't be so upset even though this seems like a total loss. अब वो कहता है, खुद को समझाता है कि दुखी मत हो, जबकि ऐसा लग रहा है कि सब कुछ जा चुका है, सब कुछ चला गया है, लेकिन फिर भी remember no one dies of hunger, कोई भी भूख से नहीं मरता है, ठीक है। That's what they say, No one dies of hunger. फिर वो यही कहते हैं कि हाँ, भूख से कोई नहीं मरता। All through the night Lencho thought only of his one hope, the help of God. अब वो पूरी रात यही सोचता रहा, इसी ऊहापोह में उसकी रात गुजर रही है और वो यही सोच रहा है कि अब तो सिर्फ एक ही तरीका है कि गॉड हमारी हेल्प करे। Whose eyes as he had been instructed see everything even what is deep in one's conscience. उसकी जो आँखें हैं, जो गॉड की आँखें हैं, वो सब कुछ देख सकती हैं, everything even what is deep in one's conscience, और वो भी देख सकती हैं जो किसी मन की, किसी व्यक्ति की अंतरात्मा में है। Lencho was an ox of a man, यानी कि जो लेंचो था वो एक बैल था आदमी के रूप में, working like an animal in the field, जो एक एनिमल की तरह अपनी फील्ड में काम करता रहता। But still he knew how to write, लेकिन तब भी वह यह जानता था कि लिखते कैसे हैं। The following Sunday at daybreak he began to work a letter which he himself would carry to town and place in the mail. It was nothing less than a letter to God. अगले संडे को वो क्या करता है, जब उसका डे ब्रेक होता है बीच में, तो क्या करता है कि उसी में वो एक लेटर लिखना चालू करता है और उसको खुद ही ले जाता है और ले जाकर मेल बॉक्स में डालता है टाउन के, ठीक है। और ये क्या होता है, ये एक लेटर होता है और किसके लिए होता है, A Letter to God. ये लेटर किसके लिए होता है, गॉड के लिए होता है, ठीक है। हम लोग यहाँ पढ़ रहे हैं, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं। God, he wrote, if you don't help me, वो लिखता है कि गॉड अगर तुम हमारी मदद नहीं करते, my family and I will go hungry this year, तो मैं और मेरा परिवार इस साल भूखे रह जाएँगे। I need a hundred, hundred pesos in order to sow my field again and to live until the crop comes because the hail storm. फिर उसके बाद अपनी वही पूरी कहानी बताता है कि मुझे हंड्रेड पेसोस की नीड है, ठीक है। किस लिए नीड है कि मुझे जो है अपने खेतों में फिर से सो करना है, सो मीन्स बुआई करना है। क्या क्या बुआई करना है, फसल को, ठीक है, बीज को बोना है। और मुझे जीने के लिए, मेरे परिवार की लिविंग के लिए भी चाहिए, सर्वाइविंग के लिए भी चाहिए, हंड्रेड पैसोस की नीड है मुझे। He wrote to God on the envelope, और एनवलप पे लिख देता है टू गॉड, एनवलप मतलब लिफाफा। But the letter inside and still troubled went to town At the post office he placed a stamp on the letter and dropped it into the mail box. और फिर वहाँ से एक स्टाम्प खरीदता है, स्टाम्प उस पर चिपकाता है और चिपका कर मेल बॉक्स में डाल देता है। अब आपको अगर नहीं पता है कि कैसे लेटर लिखते हैं तो ये सारी चीज़ें मैंने पहले बताई हुई है, ठीक है। लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करा दूंगा, वहाँ से जाकर आप फॉर्मल लेटर, इनफॉर्मल लेटर सारी चीज़ें सीख सकते हैं कैसे लिखना है। और one of the employees who was a postman and also helped at the post office, और पोस्ट ऑफिस का एक एम्प्लॉय जो पोस्टमैन था और उसमें ऑफिस में भी काम करता था, went to his boss laughing heartily and showed him the letter to God. तो वो पोस्टमैन लेटर को निकाला होगा मेल बॉक्स से सेंड करने के लिए, भेजने के लिए, पते पर पहुंचाने के लिए। तो वो जो देखा होगा उस पर जो एड्रेस लिखा था वो गॉड का एड्रेस लिखा था। अब गॉड के पास तो जा नहीं सकता, गॉड के पास जाना है तो फिर आने की कोई संभावना है ही नहीं। तो वो अपने बॉस के पास लेके जाता है हंसते हुए, लाफिंग हार्टली, और वो लेटर दिखाता है। Never in his career as a postman had he known that address. और अपने पोस्टमैन के कैरियर में उसने कभी भी ऐसा एड्रेस नहीं देखा था और कभी भी ऐसे एड्रेस पर लेटर नहीं पहुंचाया था। The postmaster a fat amiable, amiable मतलब फ्रेंडली एंड प्लीजेंट, यानी कि बहुत खुश मिजाज व्यक्ति था, एमिएबल, ठीक। फेलो क्या था? A fat amiable fellow also broke out laughing, वो भी ब्रोक आउट एकदम खुलकर ठहाके मारकर हंसने लगा। बट ऑलमोस्ट इमीडिएटली, लेकिन तुरंत, ही टर्न्ड सीरियस एंड वो जल्दी से ही सीरियस हो गया और tapping the letter on his desk, और उस लेटर को अपने डेस्क पे टैप किया यानी कि रख दिया। Commented what faith, I wish I had the faith of the man who wrote this letter. वो कहता है क्या विश्वास है आदमी का, और मैं काश मेरे पास भी ऐसा विश्वास होता जैसा कि उस आदमी का है जो ये लेटर लिखा है। Starting up a correspondence with God. So in order not to shake the writer's faith in God, the postmaster came up with an idea. अब पोस्टमास्टर को एक आइडिया आता है कि जो, जो ये लेटर राइटर है, जो लेंचो है, उसका विश्वास ना टूटे गॉड के प्रति, ना सेक हो, इसके लिए उसके माइंड में एक आइडिया आता है, आंसर द लेटर. चलो इस लेटर का आंसर करते हैं। But when he opened it It was evident that to answer it he needed something more than goodwill, good willing and paper. ठीक है, तो जब वो लेटर खोला तो सोचा था कि आंसर कर देना है, काम हो जाएगा, लेकिन जब वो खोला उसको पढ़ा तो उसमें आंसर करने से ज़्यादा भी कुछ चीज़ें ज़रूरी थी, यानी कि इंक और पेपर से ज़्यादा भी कुछ चीज़ें ज़रूरत थी। क्या थी? But he stuck to his resolution, he asked for money from his employees. और फिर वो अपने एम्प्लॉय से पैसे मांगता है कि चलो सब लोग थोड़ी थोड़ी मदद कर दो और उस फार्मर को जो भी यह लेटर लिखा है उसे ये पैसे पहुंचा दिए जाएं गॉड की तरफ से। And he himself gave part of his salary, और वो भी अपने सैलरी का कुछ पार्ट देता है, ठीक है। And several friend of his were obliged to give something for an act of charity, और उसके और भी फ्रेंड्स चैरिटी के रूप में कुछ ना कुछ दान करते हैं। It was impossible for him to gather hundred pesos, ये इम्पॉसिबल था उसके लिए, उन लोगों के लिए कि वे हंड्रेड रुपीज़ इकट्ठा कर पाए। उस पोस्ट मास्टर के लिए भी इम्पॉसिबल था कि वो हंड्रेड पैसोज इकट्ठे कर पाए। पैसोज क्या होता है? पैसेज हम देखते हैं कि जो लैटिन अमेरिका वाला क्षेत्र है, जो जैसे कि मैक्सिको से लेकर पूरा साउथ अमेरिका तक पूरा ये लैटिन अमेरिका होता है। इधर कई सारी कंट्रीज है जहाँ पे पैसोज चलते हैं, ठीक है, करेंसी के रूप में। जैसे हमारे यहाँ रुपया चलता है, वहाँ पे पैसोज चलते हैं। और इसके जो राइटर हैं वो भी एक मैक्सिकन राइटर ही हैं, ठीक है। अब देखो आगे, so he was able to send the farmer only a little more than half, तो वो पूरा हंड्रेड रुपीज़ नहीं कर पाता, लेकिन मोर देन हाफ कर देता है। He put money in an envelope address to Lencho and with it a letter containing only a single word as a signature. Signature में क्या था? गॉड। उसने पैसे डाल दिया और एक लेटर में लिखा, और क्या लिखा? सिर्फ सिग्नेचर किया, क्या? गॉड, ठीक, कि गॉड से पैसे आ गए हैं तुम्हें। अब देखिए ओरल कॉम्प्रिहेंशन फिर आ गया। इन सब की प्रैक्टिस आपको करते चलना है स्टार्टिंग से, क्योंकि जब आप नेक्स्ट ईयर एग्जाम दे रहे हो तो आप की अच्छी खासी प्रैक्टिस हो चुकी रहे कॉम्प्रिहेंशन पे, ठीक है, ताकि जो सीन कॉम्प्रिहेंशन आते हैं उसको आप आसानी से कर पाएँ। और जब आप ऐसे क्वेश्चंस को करेंगे तो आपको आंसर लर्न करने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। जो आप बाद में आंसर लिखते हैं उसको लर्न करते हैं वो भी करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि आप चैप्टर्स को मल्टीपल टाइम्स पढ़ चुके होंगे। और जब आप चैप्टर को मल्टीपल टाइम्स पढ़ चुके होंगे तो आपकी एक अच्छी खासी समझ चैप्टर के बारे में बन चुकी होगी। जो टर्म्स हैं, जो डिफिकल्ट वर्ड्स हैं, वो याद हो चुके होंगे।
आगे बढ़ते हैं। देखिए यहाँ पे पहले कॉम्प्रिहेंशन कुछ क्वेश्चंस देख लीजिए। क्वेश्चंस क्या है, व्हाट, हु और what did Lencho have faith in. अब देखिए लेंचो को किसमें विश्वास था, तो वो गॉड थे ना। लेंचो हैव फेथ या Lencho had faith in God. What did he do, उसने क्या किया, he wrote a letter to God, हो गया है ना। ऐसे ही अपने माइंड का यूज करना है, इस, इन सारे पैसेज को पढ़ने हैं, कॉम्प्रिहेंशंस को पढ़ने हैं, चैप्टर्स को पढ़ने हैं और इन सभी क्वेश्चंस के आंसर करने की कोशिश करनी है और खुद से भी क्वेश्चंस क्रिएट करने हैं अपने माइंड में और उसका आंसर करने की कोशिश करनी है। अब आगे देखिए दूसरा क्वेश्चन क्या है, हु रेड द लेटर। तो, अ, लेटर को, लेटर कौन पढ़ा, तो लेटर पढ़ता है कौन, पोस्टमैन ना। पोस्टमैन रीड द लेटर या post master read the letter. Postman ना कह के पोस्ट मास्टर बोलेंगे, post master read the letter. What did the post master do then, तो फिर पोस्ट मास्टर ने क्या किया, तो post master collected a few amount of money and sent it to the address of Lencho. ठीक है, तो इस तरीके से आपको करने की ज़रूरत है, मैं नहीं बताऊंगा आगे से, आपको कॉम्प्रिहेंशंस करने हैं, उसके क्वेश्चंस को पढ़ने हैं और उसके आंसर खुद करने हैं। The following Sunday, Lencho came a bit earlier than usual to ask if there was a letter for him. अगले संडे लेंचो बहुत जल्दी आ गया और क्या करने के लिए, पूछने कि क्या उसके लिए कोई लेटर आया है। It was the postman himself who handed the letter to him while the postmaster experiencing the contentment of a man who has performed a good deed looked on from his office. तो वो जो पोस्टमैन था उसने खुद ही उसको हैंड ओवर किया उस लेटर को, और जो पोस्ट मास्टर था वो अंदर से ही देख रहा था, जिसने एक गुड डीड दी थी, वो सारी चीज़ें एक्सपीरियंस कर रहा था और वो किस तरीके से लेटर लेता है, फिर उसके बाद उसके क्या हाव भाव रहते हैं, सारी चीज़ें वो सब कुछ अपने ऑफिस से बैठकर देख रहा था। Lencho showed not the slightest surprise on seeing the money. Lencho को थोड़ा भी सरप्राइज नहीं हुआ मनी को देखकर। सच वाज हिज कॉन्फिडेंस, उसका कॉन्फिडेंस ऐसा था। But he became angry when he counted the money, लेकिन वो गुस्सा हो गया जब उसने मनी को काउंट किया। God could not have made a mistake, कि भगवान मिस्टेक नहीं कर सकता। नॉर कुड हैव डिनाइड लेंचो, और ना ही लेंचो की बात को टाल सकता है।
So what he had requested, अब फिर वो कुछ रिक्वेस्ट करता है और क्या रिक्वेस्ट करता है देखिए कि मतलब जो भी लेंचो ने रिक्वेस्ट किया था उसको ना गॉड टाल सकता है और ना डिनाई कर सकता है। अब देखिए फिर immediately Lencho went up to the window to ask for a paper and ink. Lencho फिर गया और क्या मांगता है, पेपर और इंक मांगता है विंडो से, पोस्ट ऑफिस के ही। और फिर क्या करता है, on the public writing table he started to write with much wrinkling of his brow, यानी कि वो अपनी भौहें सिकोड़ते हुए, व्रिंकलिंग में ऐसे सिकोड़ लेना, देखिए माथे पे ऐसे सिकुड़न सी आ जाती है ना उसको। Caused by the effort he had to make to express his ideas, तो वो क्या कर रहा था, वो अपनी एकदम ब्रिंकल होके एकदम जुट के लिख रहा था, ठीक है। व्हेन ही फिनिश, जब उसने फिनिश किया, he went to the window to buy a stamp, window गया और स्टैम्प बाय किया, which he licked and affixed to the envelope with the blow of his fist, और अपने थूक से उसको एनवलप पे चिपका देता है उस टिकट को, ठीक है। ये देखिए कैसे आप इमेज देख सकते हैं, ठीक है, पोस्ट ऑफिस की। The moment a letter fell into the mail box the post master went to open it, और जब वो लेटर डाल के चला गया तो पोस्ट मास्टर जाता है, उसको खोलता है और उसमें क्या कहा गया था, इट सेड, उसमें क्या कहा, God of the money that I asked for only seventy pesos reached me, तुमने जो मेरे पास भेजा था उसमें सिर्फ सत्तर पैसे मेरे पास पहुंचे, सत्तर पैसोज मेरे पास पहुंचे। सेंड मी द रेस्ट, जो बचा हुआ अमाउंट है वो भी मुझे भेजो। Since I need it very much, क्योंकि मुझे इसकी बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। But don't send it to me through the mail because there the post office employees are a bunch of crook, ठीक है, बंच ऑफ क्रुक मीन्स लालची है, ठीक है। बंच ऑफ क्रुक ये आपका एक ईडियम भी हो सकता है, इसको आप लर्न करिएगा, बंच ऑफ क्रुक, ठीक है। लेंचो फिर नीचे वो अपना नाम लिख देता है। तो इस तरीके से वो दोबारा लिखता है और कहता है कि सत्तर पैसे मुझे मिले हैं और पोस्ट ऑफिस से दोबारा मुझे पैसे मत भेजना जो बचे हुए पैसे हैं, क्योंकि जो ये पोस्ट ऑफिस एम्प्लॉय हैं बंच ऑफ क्रुक्स हैं, ठीक है। फिर अपना नाम लिख देता है लेंचो। चैप्टर होता है फिनिश, ठीक है। अब कॉम्प्रीहेंशन है, उसके बाद क्वेश्चन है। देखिए क्वेश्चंस क्या है, क्वेश्चंस को आपको खुद से करने की प्रैक्टिस करनी है, चैप्टर को मल्टीपल टाइम्स पढ़ना है और खुद से सॉल्व करने की कोशिश करनी है, ठीक है।